मैं भारत को भारती अता की मानिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ वैसे ही रक्त में कीचर बहुत हो गया, माने कॉलेस्टरॉल बहुत बढ़ गया तो वो जो इंसुलिन जाना चाहता है वो नहीं जा सकता जिस स्पीड से जाना चाहिए नहीं जा सकता स्लो हो जाता है, कम जाता है या कभी-कभी ऐसा हो जाए कि रक्त बिल्कुल गाड़ा हो गया एक तम ठिक हो गया, तो वो इंसुलिन बैठ जाता है वहीं का और ग्लुकोज को लिए रहता है अपने साथ ग्लुकोज उसके ऊपर बैठता है, इंसुलिन वहीं बैठ जाता है तो वो बैठा हुआ इंसुलिन है, जो रक्त में डिटेक्ट हो जाता है जब भी आप चेक कराईने न, तो ग्लुकोज आ जाता है तो उसी को कहते हैं, ब्लड शुगर इतनी बड़ी होई है अब आप ध्याद रखिए, ब्लड शुगर का चीनी के साथ कोई कनेक्शन नहीं है कॉलेस्ट्रोल के साथ कनेक्शन है हमेशे याद रखिस पाद, डॉक्टर भी जानता लेकिन बताता नहीं होई है क्योंकि कॉलेस्ट्रोल को कम जादा करना तो हमारे हाथ में हैं मैंने बता दिया इतनी सवेल क्रिया थोड़ी देर पहले आप कम कर सकते हैं जादा कर सकते हैं डॉक्टर आपको ऐसे बेबा हो ये तो ठीट नहीं होगा इंसुलिन तो है हमारे शरीम में बाहर से पिर क्या करते तो बाहर से जो आठीफीशल इंसुलिन है यह थोड़ा काम कर देता है क्योंकि यह नया नया है ठका हुआ नहीं है यह जाके थोड़ा सा खटखट कर देता है ग्लुकूस को पहुचा देता है लेकिन फिर उतनी देर के बाद वो खतम हो जाता है शाइकल नहीं बना पता है तो आपकी पैंक्रियास से निकलता है तो आपको क्या करना है डाइबीटीज के पेशेन्ट को भी सारी टाकत इस बात पर लगानी है कि उनका रग्त का कॉलेस्टरॉल घटे और हो जैसे जैसे कॉलेस्टरॉल घटे खुन-पतला होने लगेगा यह गुलुकुज लेके जाने लगेगा अंदर जो नहीं जा रहा है तो डाइबिटीज के पेशेंट को भी वही करना है जो हर्ट के पेशेंट को करना है मैं तो हर्ड ओर डायविटीज, एक ही सिक्क्य के दो हिस्से हैं इसमें भी खून को बतला करना पड़ेगा, कॉलेस्टडॉल कम करना पड़ेगा अच्छा कॉलेस्टरॉल बढ़ाना पड़ेगा, बुला के लिए करना पड़ेगा और ये आपको बता है, जितने प्रस्क्रिप्शन थोड़ी देर पहले मैंने काई घी बदल दीजे, नमक बदल दीजे, तेल बदल दीजे, ये सब डाइबिटीज के लिए भी लागू होगे, जो हर्ट के लिए लागू होगा है, बस एक ही चीज लागू नहीं होगी, एकोना और चीज जो आपको लेनी पड़ेगी, डाइबिटीज प्रेशन को, वो क्या-क्या है, आपके रसोई घर में शायद वो ना मिले, लेकिन बाजार में आसानी से उपलत है, जामून एक फल आता है, बोटनीकल नेम है उसका जंबो ले, हिंदी में हम सब कहते हैं जामून, उ सूकी गुठलिया, उनका पाउडर बनाना है, और वो पाउडर रोज एक चम्मच खाना है, गुन-गुने पानी के साथ, ये डाइबिटीज वाले को एक्स्ट्रा करना है, जामून की गुठली का पाउडर बजार में मिलता है, खुद भी बना लो, जामून जब आती है, त खुब जामून खालो, गुठलिया सुखालो, सुखा के कूट के पाउडर बना लो, तो डाइबिटिक पेशेंट को ये एक्स्ट्रा है, ये हर्ट के लिए डाइबिटिक, सबेरे, जो भी लेना है सबेरे, एक चम्मच और एक चम्मच माने टी स्पून, खाली में लेंगे तो बहुत अच्छा, गुल बने पानी के साथ लें, चलेगा, उसके साथ भी ले सकते हैं, जामुकी गुटली का पाउडर सबेरे के पानी के साथ लिए जासे हैं, और ज्यादा शुगर बढ़ी हुई है, तो समझ लीजिए, कॉलस्ट्रोल और जाता है, तो इसको दो बार क के लिए ले रहे हैं, वो तो ही, ये एक्स्ट्रा है, जामुकी गुटली का पाउडर, ये जामुकी गुटली के पाउडर चे साथ और भी कुछ है, जो ले सकते हैं, करेले के बीज का पाउडर, करेला है, उसके बीज दिकाल के सुखा लीजे, और या तो करेला ही छोटा- चोटा पीस करके सुखा लीजे साल वर वो चलता है उसका पाउडर बनाके तो जामुन की गुटली का पाउडर आदा चमज कर दीजे करेले का पाउडर आदा चमज कर दीजे यह करेले के चाहर हुआ बता रहा हुआ भी आपके पास करेले के छोटे-चोटे-चोटे-पीस हैं सुखे हुए उनका यूज करिए आपके बास याहुन की वृखली का पाउडर एंशको यूज करिए और अब इसमें चाहें तो नीम की निम्बॉली सुखी निम्बॉली बजार म मिलती है उसका भी पाउडर बना लीजे उसको भी आदा चमच ले लीजे तीनों मिलाकर डेड़ चमच हो गया जाहुन की वृखली का करेले का और नीम के निम्बॉली का तीनों का पाउडर मिक्स करके डायबिटीज के पेशें हर्ट वाले ये कभी न ले ये सिरु डायबि जती होगा जाया कि में लगातार फिर कंद्र वीस दिन ब्रेक फिर फिर वैंडरी दिन ब्रेक जब आपको लगे कि आप सब कुछ नौर्फाल हो गया है तो दीरे दीरे बंद एक गुटली निकालने तो ठीक है नहीं तो बिना निकाला ही पीस सो कोई दिकत नहीं इतार तो उसमें कुछ ज्यादा कुछ मिलावट नहीं है और कुछ आदमी का दिमाग दिमाग भी ज्यादा नहीं लगता है यह अपना दिमाग जहां लगाता है वही सारी कर दो करते हैं आखा लिजे देशी खांडा लेश्यिव भी आट देशी खांड पत्थर आ हैं कि फुले का सकते हैं देशिखाण्ण का सकते है वारे कंड़ेंगे है लेकिन चीनी नहीं है शुगर घजर पाग भने पने रोगोर में इस सबीज़र ले कोई दिककत नहीं हलुआ बनातें ना बुडों कोई धिकट नियुदी बस इतना ही ध्यान रखना है मेरा इतना ही कहना है कि आप ये सब मीठी चीजे जो बगवान की बनाई हुई है जरूर लीजे क्यों लीजे जान लीजे आदमी की बनाई हुई जो मीठी चीजे और उनमें ग्लुकोज है बगवान की बनाई हुई जो मीटी चीज़े हैं वो सब फ्रक्ट्रोस है यह फ्रक्ट्रोस जो है ना इसली डाइजेस्टेबल है डाइबिटिक पेशेंट भी उसको हजब कर लेगा तुरण और यह ग्लूकोस है यह नहीं होता असानी से अभी गुड़ जब सलेक्ट करना है तो आप एक ही उसका क्वालिटी देखिए कि उसका रंग जितना डार्क होगा गुड़ उतना ही अच्छा हूँ जैसे मैं खड़ा हूँ यह पोडियम का कुछ कलर यह पोडियम के कलर का गुड़ अगर लाएंगे ही दार्क तो डार्क इमीट का क्वालिटी इच्छे कि सब्सक्राइब कर ढूंट अजया ऊट्नी उसको करते तो तो ऐसा रोड़ उन से शाफ किया जाता ऑफ इक तक ही गृट होता सब्सक्राइब ऑने दाएं तो आप जैब भी भी भीविए खरीबने जाए तो दुकान वाले को कहे जिए मुझे डार्क कलर का ही दो वो कहेगा बाभू जी अच्छा नहीं है देखने में तो उसने का देखने में खराब है लेकिन खाने में वो ही अच्छा तो आप गुड़ वो खा सकते हैं कि पेशन के लिए फिर से रिपीट कर रहा हूं कि जो कुछ आप हर्ट के लिए करते हैं वो सब करना है एक्स्ट्रा जो मैंने बोल दिया जामुकी गुटली का पाउडर है या आपके पास नीप की निम्बोनी का पाउडर है या करेले का पाउडर यह एक चीज़ है और जामुकी गुटली का पाउडर जैसा ही होग एक मेडिसिल भी आता है वो जामुकी गुटली से भी बनता है आप उसका भी चाहें तो नाम लिख लिजें कि छीजियू जाम बोली कि चीजियूम जाम सीजियूम जामोली यहोइवस में श्टाइड वाई आई ए ू ए आ थर पने कुछ और निएवस धूर Been स्टानी की यूम 계 overth जंबुलिंग यह एक दवा है इसके आगे लिख लेना बदर टिंचर सीजियम जंबुलिंग बदर टिंचर यह दवा को पानी में मिलाकर पीना जो डाइविटिक हैं अगर आपको जामन की गुटली का पाउडर नहीं मिलता है तब यह दवा यूज कर सकते मिल रहा है तो यह दवा मतला ही है क्योंकि यह दवा उसी से बनी हुई चौधाई कब गुनगुना पानी मिला दीजे हां और सबेरे दुपहर शाम खाने के पहले या ब्रेकफास्ट के पहले डिनत लंच के आदा गंटे पहले इसको पीना तो यह डाइविटीज के लिए करना और डाइविटीज के लिए एक छुटी छुटी बात है और जरूर घ्यान रखनी है आपको कि टैने के हर पेशंट को ब्रेकफास्ट छोड़ना पड़ेगा महिं को बडरिय इसके हर पेशंट को ब्रेकफास्ट चोड़ना पड़ेगा ब्रेकफास्ट के समय पर लंच करना पड़े के समय जौन पर चाही diffrement को यह कंपल सरीए आप अगर 8 बज चार से पांच बज़े के आसपास डिनर करें हाँ आठ नो बज़े लंच चार से पांच के बीच में डिनर ये कंपल सरी है पांच का जादा से जादा छे हो सकता छे के आभी ने हाँ सुबही सुर्यास्त होने के पहले और सूर्य अब्य होने के एक घंटे के बाद आपका लंच हो जाना बीच में भूख लगे ली तो उसमें आपको कुछ ऐसी चीज़े खानी है जैसे फल आदी में लीजे, मुफली का दाना खा लीजे, चना खा लीजे है? क्या? क्या? मुफली का दाना LDL बढ़ाता है LDL बढ़ाता है LDL बढ़ाने वाली चीज़ें तो हैं NDL बढ़ाने बढ़ाता है ? . झाल झाल